and motion kinematics question number 11 इस question के अंदर हमें displacement time graph given है XT graph given है और पूचा है कि वो time बताओ जिसके उपर average velocity 0 हो क्या 0 हो? average velocity 0 हो average velocity पहले होता क्या है? average velocity 0 होना चाहिए average velocity दा है displacement upon time यही होता है average velocity right तो देखो ऐसा time बताना है जब average velocity 0 हो average velocity 0 करने के लिए time तो हम कभी 0 कर नहीं सकते displacement 0 करना पड़ेगा यानि displacement अगर 0 आ जाता है तो अपना average velocity 0 हो जाएगा अब इस graph को समझे क्या दे रहा है T is equal to 0 पे हम कहां पे है 20 मिटर के उपर है T 0 पे हम 20 मिटर के उपर है time बढ़ा और हम decrease हो रहे है यानि हमारा displacement 0 यहां के reference point से कम हो रहे है जैसे T is equal to 1 हुआ 20 से कुछ 19 हुआ होगा T is equal to 5 है तो 5 पे कुछ 15 के लग बगा है अपर 15 पे होंगे आगे बढ़ें तो मान दो यह 9 है तो कितने हो गए 5 पे आगे है अपर मान दो यह 5 है तो time बढ़ रहा है तो displacement decrease हो रहा है position decrease हो रही है पहले 20 था फिर 19 हुआ 18 हुआ 15 हुआ 10 हुआ अब 5 हो गया अब जैसे 10 आया तो वापस 5 6 हो गया 7 हो गया तो इस तरह से वापस जो position है वो increase हो रही है अगर position अपनी किसी point पे वापस 20 हो जाए initial कितना है initial 20 है अगर final भी 20 हो जाए यानि हम जहां से start किये वहीं पे वापस पहुच जाए जहां से start किये वहीं पे वापस पहुच जाए तो total displacement कितना होगा 0 हमने 20 से start किया तो 20 से start किया देखो यहां पर हम वापस बना रहा हूं graph 20 से हमने start किया मतलब हम यहां ते यहां से हमने start किया यह अपना 20 है तो यहां से हम निचे जा रहें ठीक है फिर 5 पर गए फिर वापस इस तरह से उपर जा रहें है ना तो वापस जब यहां से गुजरेंगे 20 से तब अपना displacement क्या होगा जीरो होगा तो यह दो देखो ऐसा टाइम देखो जब अपना वापस displacement जो पॉजिशन है एक्स वह 20 हो जाए तो यह 20 हो रहा है ने यहां से हो रहा है इसको में इसको यहां से 20 हो रहा है तो जो इसको अपन नीचे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो यह सम्थिंग 12 आता है ग्राफ अच्छा नहीं कीवान है यह ग्राफ के पर होता तो सही आंसर आता तो यह सम्थिंग 12 के बराबर आता है तो 12 टी इस इकल टूट पर अपनी पोशिशन क्या हो जाएगी 20 तो टी इस इकल टूट पर हो जाएगी तो 20 हो गया तो displacement 20-20 by time कितना 12 तो अपना 0 हो जाएगा वेलोसिटी तो आंसर के आएगा टी टूट पर एवरेज वेलोसिटी जीरो होगा क्योंकि वहां पर टोटल डिस्प्लेस्मेंट जीरो होगा जरा आपकिसी भी कॉश्चन के वीडियो सोलेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कॉश्चन नमबर और चप्टर नमबर कमेंट किए